ओम नमः शिवाय। मैं हूं Astrologer KM SINHA और मैं अपने इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत करता हूं। 5 जून से लेकर 5 जुलाई तक बहुत सारे ग्रहों का परिवर्तन और दो चंद्र ग्रहण के साथ एक सूर्य ग्रहण लगेगा और इसके बारे में एक प्रोडक्शन आपके लगन पर, मेष लगन से लेकर मीन लगन वाले जातकों पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, इसको बहुत अच्छे से समझिएगा, क्योंकि इस समय जो राशि परिवर्तन होने वाला है, सबसे पहला राशि परिवर्तन 15 जून को, पंद्रह जून को सूर्य अपना राशि परिवर्तन करेगा। उसके बाद 18 जून को मंगल का राशि परिवर्तन होगा। उस 19 जून को बुध ग्रह वक्री हो जाएंगे और इसके अलावा जो 25 जून, 21 जून को सूर्य ग्रहण और 25 जून को शुक्र ग्रह मार्गी हो जाएंगे। 30 जून को बृहस्पति वक्री होकर अपने घर धनु में पहुंच जाएंगे। तो इतनी सारी खगोलीय घटना जब यहाँ पर होंगी तो निश्चित रूप से आप ये यकीन मानिए, मेरे 15 साल के इस करियर में मैं आपको बता दूं कि जब भी कुछ इस तरीके की चीज़ें होती हैं तो जातक पर बहुत विशेष प्रभाव डाल देती है। तो आइए हम समझते हैं कि मेष से लेकर मीन लगन वाले जातकों पर इसका कैसा प्रभाव पड़ेगा और अंत में इनके उपाय भी मैं बताऊंगा, जिसके लिए जैसा वैल्यूज़ निकल के आएगा मैं उसको बता रहा हूं और उसके उपाय भी मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा। तो देखिए, मेष लगन में अगर देखा जाए तो आपका लग्नेश मंगल का 18 तारीख के बाद राशि परिवर्तन होगा और वो लगन से द्वादश में चले जाएंगे। तो इस पूरे प्रोडक्शन को आप दो पार्ट में समझिए। हर लगन वालों के लिए मैं दो पार्ट में डिवाइड कर रहा हूँ। पहला 5 जून से 17 जून तक का क्या होगा और फिर 18 जून से लेकर 5 जुलाई तक क्या इसका प्रभाव होगा, आइए हम इसको समझते हैं। तो पार्ट वन में हम समझेंगे 5 जून से लेकर 18 जून तक, 17 जून तक इसका क्या प्रभाव होगा। तो इस समय मंगल का जो आपका लग्नेश है अभी भी आय के स्थान पर बैठा हुआ है, लेकिन अष्टमेश है और लग्नेश है। तो जब भी कोई प्लेनेट अष्टमेश बन जाता है तो जिस भाव में जाकर बैठता है वहाँ से रिलेटेड चीज़ों में थोड़ी प्रॉब्लम क्रिएट कर देता है। तो बड़े भाई बहनों से कुछ तनाव की स्थिति यहाँ पर उत्पन्न होगी, लेकिन जैसे ही मंगल का राशि परिवर्तन हो जाएगा 18 जून को, वैसे ही स्थान परिवर्तन के योग भी आपकी कुंडली में यहाँ पर बन रहे हैं। तो 17 जून से पहले तक की कंडीशन में इनकम के स्रोत में कुछ प्रॉब्लम रहेगा, आय के स्रोत घट सकते हैं। और उसके बाद जो उन्नीस अठारह जून को जैसे ही मंगल का राशि परिवर्तन होगा, यहाँ पर स्थान परिवर्तन के योग बनने के साथ साथ शत्रुओं का दमन भी होगा। रोग, ऋण, शत्रु, दुर्घटना, इन सभी में कमी आते हुए देखने को मिलेगी। इसकी चतुर्थ दृष्टि, क्योंकि जब अठारह जून की बात मैं करूंगा तो सूर्य आपके लगन से तृतीय भाव में आ जाएगा और वहाँ पर बुध और राहु के साथ ऑलरेडी सूर्य को ग्रहण लगा रहेगा और मंगल की भी दृष्टि उस समय पड़ेगी। यही वो टाइम होगा जहाँ पर पिता को कष्ट भी हो सकता है, पिता के स्वास्थ्य में प्रॉब्लम हो सकता है या आपके श्वसन प्रक्रिया में भी ये कुछ प्रॉब्लम दे सकता है। इसलिए आपको अपने सेहत का ध्यान भी बहुत ज़रूरी से रखना चाहिए। जू पंद्रह जून को सूर्य का राशि परिवर्तन होके आपके इनकम, आपके पराक्रम स्थान पर जाएगा तो शरीर में थोड़ा आलस्य उत्पन्न हो जाएगा। और अगर आप कोई शिक्षा कर, अगर आप विद्यार्थी हैं और किसी प्रतियोगी परीक्षाओं को दिए हैं तो उसमें असफल होने का योग भी यहाँ पर सूर्य बना रहा है। किसी कारण से पढ़ाई के छूटने का या पढ़ाई के इनकम्प्लीट होने का भी इंडिकेशन सूर्य यहाँ पर कर रहा है, या डिले करने की कंडीशन भी सूर्य यहाँ पर निश्चित रूप से कर रहा है। राहु और केतु ऑलरेडी राशि परिवर्तन, नक्षत्र परिवर्तन हो चुका है, इसको ऑलरेडी बताया जा चुका है पुराने वीडियो में। बुध का जो वक्री गति होगी 19 जून को होगी और ये अपने घर में ही जब जाकर वक्री होंगे तो निश्चित रूप से आपके पराक्रम को ये बढ़ाने वाले होंगे, लेकिन इसके साथ साथ आपके शत्रु भी बढ़ेंगे। तो इस समय 19 जून के बाद जो चीज़ें हो रही हैं, बुध और बुध और मंगल के बीच में देखा जाए तो स्क्वायर रिलेशन भी बन रहा है। तो ये रिलेशन होने के कारण शत्रु बढ़ेंगे, लेकिन आप अपने विवेक से, अपने दिमाग का उपयोग करके निश्चित रूप से इस समस्या को सॉल्व कर लेंगे। शुक्र प्लैनेट क्योंकि अपने घर में है, अभी वक्री चल रहा है, 25 जून को ये मार्गी हो जाएंगे और 25 जून को जैसे ही ये मार्गी होंगे वैसे ही धन से रिलेटेड समस्याओं का निवारण हो जाएगा। लेकिन 15 जून से पहले पहले लीवर या किडनी से रिलेटेड समस्याएं भी यहाँ पर सूर्य और शुक्र की जो युति बनी हुई है उसके कारण आपको उत्पन्न कर सकता है। पत्नी से विवाद की संभावना, पति पत्नी के बीच में सेपरेशन हो जाना, कुछ इस तरीके की भी समस्याएं अभी ये देने वाला है। देवगुरु बृहस्पति 30 जून को जैसे ही अपने घर में जाएंगे, ये वो टाइम होगा जब मंदिरों के कपाट पूर्ण रूप से खुल जाने चाहिए और यहाँ पर आपका मन धार्मिक प्रवृत्तियों की तरफ झुकाव बढ़ जाएगा और यात्राओं के योग भी यहाँ पर बनने स्टार्ट हो जाएंगे। तो ओवरऑल देखा जाए तो इस पूरे संक्षेप में अगर एक वर्ड में कहा जाए मेष लगन के लिए, तो मेष लगन के लिए देखिए शनि योग अपने घर में है, भले ही वक्री है लेकिन आपको बहुत ज़्यादा परेशानी नहीं देगा। हालांकि वक्री होने से जो स्थान परिवर्तन का योग शनि बना रहा था उस उसमें कमी आएगी, लेकिन 18 जून के बाद जैसे ही मंगल का राशि परिवर्तन होगा, स्थान परिवर्तन के योग तेज़ी से बनने स्टार्ट हो जाएंगे। और बृहस्पति का भी अपने घर में जाना छोटी मोटी यात्राओं का संकेत करेगा। शत्रुओं का जो प्रभाव होगा वो 18 जून के बाद कम होने लगेगा और ओवरऑल धन के मामले में सफलता 15 जून के बाद देखने को मिलेगी। और विशेष रूप से 25 जून तक जब वहाँ पर स्वगृही शुक्र जब अपने घर में आ जाएगा तो भी एक अच्छा रिजल्ट वो देने लगेगा। तो ओवरऑल यहाँ पर कुछ उपाय नोट कर लीजिए, क्योंकि तीन ग्रहण पड़ रहे हैं। एक तो ग्रहण के बाद पवित्र नदियों में स्नान करने की परंपरा है, लेकिन आप नदियों में नहीं जा सकते हैं तो घर में ही आप गंगा जल डालकर स्नान कर सकते हैं। और साथ में क्योंकि कुछ समय इसमें सूतक भी मान्य होगा, कुछ ग्रहण में सूतक भी मान्य होगा, इसलिए आपको पंचांग के अकॉर्डिंग आपको पूजा करना, बीज मंत्र करना, इस पर विशेष ध्यान देना होगा। और मेरा तो एक ही सजेशन यहाँ पर है, सूर्य को जल ज़रूर चढ़ाइए, सूर्य को जल चढ़ाइए, क्योंकि सूर्य आपके पराक्रम में जा रहे हैं और पराक्रम में जाएंगे तो पाप ग्रह त्रिकोण में अगर जाएगा तो निश्चित रूप से वो एक प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। तृतीय घर में जाएगा तो आलस्य की भावना डेवलप कर सकता है, साथ में चर्म रोग की भी संभावना ये उत्पन्न करेगा। तो मेरा एक ही सजेशन है कि आपको सूर्य का सूर्य को जल चढ़ाइए नंबर वन, और दूसरा पुखराज अगर आपने पहना हुआ है, अगर आपकी कुंडली में योग है तो अच्छा है, अदरवाइज़ आप गुरु के बीज मंत्र का जाप कीजिए। ये दो चीज़ों का अगर आप जाप करते हैं तो आपके ये जो पूरे एक महीने का जो टाइमिंग है, जो कुछ निगेटिविटी कुछ पॉइंट में दिखाई दे रहा है, उसके लिए आपका ये निवारण जल्दी हो जाएगा। और कोरोना से विशेष घबराने की ज़रूरत नहीं है आपको, क्योंकि आपकी इम्यूनिटी यहाँ पर अच्छी बन रही है। लेकिन फिर भी सभी मेष लगन वालों पर ऐसा एप्लीकेबल हो ऐसा ज़रूर नहीं, क्योंकि गोचर में केवल 50% फल ही फलित होता है। तो ये मेष लगन वाले जातकों को नोट करना चाहिए।